Hey hello and welcome to our car series. और आज हमारे सामने the all new Honda Amaze S model जो कि आप देख रहे हैं, ये है second base model. इससे ऊपर आता है Honda amaze ई मॉडल जो कि स्टार्ट होता है 6.99 लाख रुपीज़ से। और ये जो आप मॉडल देख रहे हैं इसकी Ex-showroom price है 7.67 लाख रुपीज़ Ex-showroom. तो इसमें आपको क्या-क्या फीचर्स दिए गए हैं, क्या आपको इसमें फैसिलिटीज़ मिलती हैं और कैसे इंटीरियर्स है और इंजन कैसा दिया है, सेफ्टी फीचर्स वगैरह सभी के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले अगर बात करें इसके इंजन की, तो इसमें आपको मिलता है 4 सिलेंडर आई वी टेक 1.2 लीटर का जो कि petrol इंजन है, जो प्रोड्यूस करता है 88 बी एच पी की पावर और 110 एन एम का टॉर्क। और इसके अंदर आपको manual ट्रांसमिशन देखने को मिलेगा। ऑटोमेटिक का ऑप्शन आता है लेकिन आपको ये manual ट्रांसमिशन वाला वर्जन देख रहे हैं। 35 लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी आपको इसमें मिल जाती है। और इसके अंदर जो माइलेज क्लेम करती है होंडा वो है 18.6 का माइलेज, जो बी एस सिक्स के इंजन से आपको मिलता है। और अगर गाड़ी की सस्पेंशन की बात करें तो फ्रंट में आपको मैकफर्सन स्ट्रट सस्पेंशन मिलेंगे, कॉइल स्प्रिंग, और रियर में आपको torsion beam bar coil spring suspension देखने को मिलते हैं। फ्रंट में डिस्क ब्रेक्स और रियर में आपको ड्रम ब्रेक्स मिलेंगे इसमें। और अगर डायमेंशंस की बात करें तो लेंथ बनाई गई है इस गाड़ी की 3.9 मीटर और 1.6 मीटर विड्थ बनाई गई है और 1.4 मीटर हाइट दी गई है। और तकरीबन 2470 एम एम का व्हील बेस दिया गया है amaze में। और पीछे का जो डिज़ाइन आप देख रहे हैं जो इससे सिमिलर लगता है होंडा सिविक से, जो होंडा सिविक का पीछे का लुक है उसी से मिलता जुलता इसका जो लुक है वो बनाया गया है। जहाँ पर आप एलईडी टेल लैंप्स में जो सी शेप की टेल लैंप्स है वो देख सकते हैं, टर्न इंडिकेटर और रिफ्लेक्टर्स, amaze की बैजिंग पीछे दी गई है, होंडा का लोगो, बूट ओपन करने के लिए की लॉक दिया गया है, यहाँ पर दी गई है आई वी टेक की बैजिंग, काफ़ी शानदार लुकिंग बनाई गई है। स्टॉप लैम्प दिया गया है, शार्क फिन एंटीना। और इसमें आपको जो ओ आर वी एम है वो मिलते हैं पावर एडजस्टेबल, चार आपको रिवर्स पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं पीछे, रिफ्लेक्टर्स आप देख सकते हैं विथ क्रोम फिनिश। और तकरीबन 170 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस दिया गया है, 5 M M more than older version, ये 5 एम एम बढ़ाई गई है पीछे जो पहले के वर्जन है उससे एक, एक सौ सत्तर एम एम में 5 एम एम का जो इजाफा है वो किया गया है। फोल्डेबल मिरर इसमें बनाए गए हैं, कीलेस एंट्री इसमें मिल जाती है। और इसमें जो व्हील्स दिए गए हैं वो हैं आर फोर्टीन इंचेस, जिस पर व्हील कवर्स लगे हुए हैं सिल्वर कलर के, जो कि कंपनी फिटेड आते हैं। प्रोफाइल आप देख सकते हैं 175 65 R fourteen. Body colour door handles मिल जाते हैं आपको। वाइट कलर में जो गाड़ी है वो काफ़ी स्टनिंग लग रही है। और यह है O R V M adjustable auto foldable with turn indicator.
और ओवरऑल जो गाड़ी का डिज़ाइन है वो काफ़ी अपीलिंग डिज़ाइन बनाया गया है। यहाँ पर आपको हेलोजन में हेडलैम्प्स मिलते हैं विद टर्न इंडिकेटर, क्रोम की यहाँ पर गार्निश की गई है। और इस इस मॉडल में आपको फॉग लैम्प देखने को नहीं मिलेगा। होंडा का लोगो, फ्रंट ग्रिल जो बनाई गई है वो पूरी फिनिश दी गई है क्रोम की। काफ़ी शानदार डिज़ाइन बनाई गई है फ्रंट से। और अब देखते हैं की को, उसके बाद इंटीरियर चेक करेंगे तो कुछ इस तरह की आपको एक रिमोट की आती है और एक सिंपल की दी जाती है होंडा में इसके साथ। और अब चलते हैं इंटीरियर्स की तरफ। तो कुछ इस तरह के आपको बेज एंड ब्लैक कलर में काफ़ी शानदार और काफ़ी अमेजिंग ब्यूटीफुली डिज़ाइंड इंटीरियर्स दिए गए हैं होंडा amaze में, जो काफ़ी डिज़ाइन में अपीलिंग लगते हैं और जो लग्जरियसनेस है वो इस बेज कलर से काफ़ी ज़्यादा एनहेंस हो जाती है। फैब्रिक अपॉल्स्ट्री के साथ सीट्स मिलती हैं। इसमें आपको हाइट एडजस्टेबल सीट है वो मैनुअली दी गई है और रिक्लाइन वगैरह आप कर सकते हैं सीट्स को काफ़ी अच्छे से। यहाँ पर दिया गया है फ्रंट गेट में आप देख सकते हैं जो एलिमेंट्स हैं सिल्वर कलर के और ब्लैक कलर के वो आपको मिलेंगे। सैटिन सिल्वर फिनिश में डोर हैंडल दिया गया है इनसाइड। यहाँ पर सैटिन सिल्वर फिनिश दी गई है जो काफ़ी शानदार लग रही है। ओ आर वी एम के कंट्रोल्स और विंडो कंट्रोल्स, और यहाँ पर हार्ड टच मटेरियल का यूज़ किया गया है। Bottle holder, speaker grill, total four speaker का म्यूज़िक सिस्टम आपको इसमें मिलता है। काफ़ी शानदार और अमेजिंग फिट एंड फिनिश के साथ बनाया गया है डैशबोर्ड। होंडा अपनी जो फिट एंड फिनिश है वो काफ़ी अच्छा रखती है। और कुछ इस तरह का आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिलेगा जो कि manual है। बीच में आपको छोटी सी एम I D देखने को मिलेगी। और ये है एसी वेंट फ्रंट के, हेडलाइट लेवलिंग कंट्रोल्स यहाँ पर दिए गए हैं। नीचे आपको पेडल्स मिल जाएंगे और बोनट वगैरह खोलने का लीवर। और अब चलते हैं इंटीरियर्स में, बैठते हैं तो सीट काफ़ी कंफर्टेबल बनाई गई है। और जो फंक्शन है इस स्टीयरिंग का वो आप यहाँ पर ऑडियो कंट्रोल्स देख सकते हैं। होंडा का लोगो, S R S airbags की बैजिंग, यहाँ पर भी थोड़े से जो एलिमेंट्स दिए हैं सिल्वर वो आपको मिलेंगे। टिल्ट फंक्शन के साथ बनाई गई स्टीयरिंग, टेलीस्कोपिक का ऑप्शन आपको इसमें नहीं मिलता। और सेफ्टी में आपको टोटल टू एयरबैग्स देखने को मिलेंगे, ड्राइवर और को ड्राइवर साइड। ये एक स्टैंडर्ड फीचर हो गया है अब। तो डैशबोर्ड वगैरह आप देख सकते हैं काफ़ी प्रीमियम टचेस में बनाया गया है। और यहाँ पर आपको दिया गया है डुअल जो डबल डिन ऑडियो सिस्टम आता है वो मिलता है, जो ब्लूटूथ वगैरह को सपोर्ट करेगा, रेडियो और मीडिया वगैरह ये सारी चीज़ें सपोर्ट करेगा। यूएसबी ऑक्सिलरी पोर्ट वगैरह इसमें सारी चीज़ें दी हुई हैं।
यहाँ पर मिलेगा आपको ऑक्स का पोर्ट और इस साइड दिया गया है यूएसबी का पोर्ट। ये आपको मैनुअली एसी मिलेगा इसमें, इस वाले मॉडल में। ऑटोमेटिक एसी इसमें नहीं आता। इसके अपर वेरिएंट्स में आपको ज़रूर ऑटोमेटिक एसी देखने को मिलेगा। और ये एयर कंट्रोलर, बाहर की हवा और अंदर की हवा वगैरह। और ये ट्वेल्व वाट का पोर्ट आपको दिया गया है, ये एक यूएसबी पोर्ट, दो कप होल्डर दिए गए हैं, थोड़ी सी स्पेस यहाँ पर दी गई है। और ये है six speed manual gear knob, यहाँ पर थोड़ी सी स्पेस। और सीट का कंफर्ट है वो आप देख सकते हैं, काफ़ी चौड़ी सीट बनाई गई है, एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं आपको सीट पर। और जो कुशनिंग है सीट की वो काफ़ी ज़्यादा सही है। Glove box with decent storage, storage सही मिल जाती है आपको ग्लव बॉक्स में। I R V M दिया है जो कि मैनुअली एडजस्टेबल है। और यहाँ पर आपको वैनिटी मिरर मिलता है और इस साइड आपको वैनिटी मिरर नहीं दिया गया सनवाइज़र पर। एसी वेंट्स की डिज़ाइन आप देख सकते हैं। सामने जो सैटिन सिल्वर फिनिश की डिज़ाइन है डैशबोर्ड पर। और अब चलते हैं रियर सीट की तरफ। तो रियर में कैसा कंफर्ट है, कैसी स्पेस है, चलिए देखते हैं। तो कुछ इस तरह की आपको सेकंड रो की सीट्स मिलती हैं, काफ़ी कंफर्टेबल और काफ़ी स्पेशियस ये केबिन बनाया गया है सेकंड रो का honda amaze के अंदर। और इसमें जो एडजस्टेबल हेडरेस्ट हैं वो आपको नहीं मिलते सेकंड रो में, लेकिन यहाँ पर आर्मरेस्ट आपको ज़रूर मिल जाएगा जो दो कप होल्डर के साथ आता है। होंडा की गाड़ियों में मैंने एक चीज़ देखी है कि सेकंड रो की जो सीट है वो इतनी अच्छी कंफर्टेबल बनाते हैं ये लोग, और भले ही आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिले या नहीं मिले, लेकिन कंफर्ट वो काफ़ी शानदार मिलता है। और पीछे का जो दरवाज़ा है इस पर भी आपको सैटिन सिल्वर फिनिश में इनसाइड डोर हैंडल दिया गया है। और power window controls, bottle holder, speaker grill, beige colour का कॉम्बिनेशन है। काफ़ी लग्जरियस ये केबिन लगता है बेज कलर में। इंटीरियर्स की अगर बात करें तो होंडा ज़्यादातर अपनी गाड़ियों में बेज कलर का कॉम्बिनेशन देती है। और होंडा जो amaze है ये काफ़ी गाड़ियों से आप इसको कंपेयर कर सकते हैं कि इसका जो लग्जरियस केबिन है वो एक अलग ही लेवल पे है। कुछ इस तरह का दिखता है डैशबोर्ड रियर से। पीछे आपको एसी वेंट देखने को नहीं मिलेंगे, लेकिन यहाँ पर पावर आउटलेट ज़रूर देखने को मिल जाता है। लेग रूम एक काफ़ी डिसेंट इनफ है, बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं कह सकते, लेकिन डिसेंट इनफ लेग रूम वगैरह है। स्पेस के मामले में आप देखें स्पेशियस केबिन बनाया गया है। मैप पॉकेट आपको पीछे मिलेगी। इसमें एक एसी वेंट ज़रूर देना चाहिए था इनको, जो इस तरह की सेगमेंट की गाड़ियां हैं, किसी किसी गाड़ी में आपको पीछे एसी वेंट देखने को मिल जाता है। तो अब चलते हैं इसकी जो बूट ओपन करके देखते हैं तो उसमें आपको कितनी स्पेस मिलती है। तो इसमें आपको मिल जाती है टोटल 430 लीटर की बूट स्पेस, जो काफ़ी अमेजिंग है, काफ़ी डिसेंट इनफ है, जिससे आप इजीली अपने कैरी बैग्स और ट्रैवल बैग्स रख सकते हैं। ऊपर आपको कुशनिंग दी गई है जो टेल गेट है उस पर, तो इंसुलेशन काफ़ी सही बनाया है गाड़ी में। लाइट मिल जाती है यहाँ पर, रिफ्लेक्टर्स यहाँ पर रखे हुए हैं। और यहाँ पर आपको स्पेयर व्हील देखने को मिलता है, टूल किट आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी।
तो कुछ इस तरह की थी बूट स्पेस। और अब बात करते हैं इसकी सेफ्टी फीचर्स में, तो इसमें आपको anti lock braking system, central locking, power door locks, child safety locks, total two airbags आपको देखने को मिलेंगे ड्राइवर और co driver side. Engine immobiliser, crash sensor, day and night rear view mirror, passenger side rear view mirror, rear seat belt, seat belt warning, door ajar warning और एबीएस जैसे कई सारे amazing safety features. ISOFIX child seat mount भी आपको इसमें मिल जाता है रियर सीट पर। तो इतने सारे अमेजिंग सेफ्टी फीचर्स के साथ आपको कैसे लगी honda amaze, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइए। Thank you.